किसान भायो आज मैं उश्ट्रक्टर की रिव्यू कर रहा हूँ जो कि 2023 में मारकेट में आते ही खलबली मचा दी है तो आयो इस ट्रक्टर की पूरी रिव्यू वीडियो को सुरू की जाए यहाँ front axle की बात की जाए तो किसान भाईयो आपको इसमें planetary drive के साथ design किया हुआ है जो कि इसके axle को पूरी oil image के साथ structure में रखा हुआ है वहीं आपको dual balancer road के साथ इसमें power steering देखने को मिलेगा जो कि इसकी turning radius को काफी enhance कर दी है और साथ में किसान भाईयो यहाँ पे आपको मिलता है 3 cylinder inline boss company का pump जो कि इंडिया में number one पे है यहाँ पे आपको engine oil filter देखने को मिलेगा जिसकी performance company ने enhance करके structure में डिजाइन की हुए साथ में यहाँ पे आपको मिलता है water separator जो की बेहतरीन quality और performance के साथ इस ट्रक्टर में company दे रही है front tire size की बात की जाए तो किसान भाईयो आपको इसमें 8,18 का काफी बड़ा सा मिल जाता है जिससे इसकी 4 wheel drive की performance और भी बेहतर हो जाती है साथ में rear में आपको यहाँ पे मिलता है 4,28 का tire वहीं रीम में आपको किसान भाईयो इसमें balancing के साथ company दे रही है जिससे आप heavy implement इसे easily चला सकते है यहाँ इसकी clutch की बात की जाए तो किसान भाईयो आपको इसमें मिलता है dual clutch जो की काफी बड़े diameter के साथ इस structure में अच्छे quality में company launch की है साथ में यहाँ पे fully flat platform आपको मिलने वाला है वहीं चाड़ने के लिए आपको यहाँ पे two a step में company ने काफी मजबूती के साथ अच्छे से design की हुई है किसान भाईयो आपको इसमें मिलता है 55 लीटर का काफी बड़ा सा diesel tank जिससे बिना refueling किये लंबे समय तक कार कर सकते हैं साथ में ही यहाँ पे button push के साथ इसके bonnet को open करने के लिए company ने design के हुआ है वहीं आपको इस structure में Samsung का made in India के तहत इस structure में engine मिनने वाली है जिससे बहतर performance आप इस structure से अच्छे तरीके से ले सकते हैं वहीं आपको यहाँ पे मिलता है 42 ampere 12 volt का काफी बड़ा सा alternator जिससे बैटरी easily structure में charge हो जाती है साथ में ही इसकी power steering pump और hydraulic pump को साथ में design किया हुआ है जिससे आप इसकी बहतर performance के लिए काफी जाना जाता है यहाँ पे आपको धाई किलोवाट का काफी heavy duty structure में company ने self starter motor को दिया हुआ है इसकी ADDC की बात की जातों किसान भाईयो आपको two lever के साथ इसमें मिलने वाला है जो की अब खेतों की जुताई की performance structure से और भी enhance हो होने वाली है साथ में यहाँ पे आपको button push के साथ इसकी lever मिलती है parking brake की जिससे लगाना काफी असान है साथ में किसान भाईयो आपको इसमें मिलता है fully all image disc brake और brake pedal को company ने काफी अच्छा तरीके से anti-frictor में design किया हुआ है साथ में यह accelerator pedal को काफी बढ़ी असर रखा है किसान भाईयो आज मैं अपने इस वीडियो में review लेकर रहा हूं मैसी फार्गूसन 246 डाने ट्रेक 4x4 का अगर आप अभी तक मेरे चैनल को subscribe नहीं किये हैं तो किरपे subscribe कर दे यहां इसकी air filter की बात की जा तो किसान भाईयो आपको इसमें dry type dual element के साथ मिलने वाला है जिससे air की filtering capacity को company ने काफी enhance किया हुआ है वहीं किसान भाईयो आपको यहां center में मिलेगा मैसी फार्गूसन का काफी बढ़िया सा logo जो की काफी attractive लग रहा है साथ में dual halogen headlamp को काफी aerodynamic में डिजाइन किया हुआ है वहीं काफी बड़ा सा structure में आपको grill मिलने वाला है वहीं bonnet पे किसान भाईयो यहां पर आपको मैसी फार्गूसन का काफी बढ़िया तरीके से 246 का किया हुआ है साथ में किसान भाईयो आपको यहां मिलता है 4x4 का काफी प्यारा सा sticker साथ में इस ट्रक्टर डाइना ट्रेक में है तो इसकी यहां पर बैजिंग की हुई है वहीं इसकी dashboard की बात की जाए तो किसान भाईयो आपको इसमें multi personality के साथ मिलने वाला है जिसमें आपको temperature meter battery information कितने गंटरे ट्रक्टर चली है और साथ में यहां पर temperature meter के साथ आपको feel information भी दी हुई है साथ में आपको यहां पर मिलता है इसका horn switch जिसे operate करना काफी असान है वहीं आपको subtle shift में यहां पर steering के भगल में ही इसमें gear दी गई है जिसे front reverse आप structure को यहीं से कर सकते हैं वहीं किसान भाईयो आपको इसकी headlight switch को काफी idly operated यहां पर design किया हुआ है जिसे operate करना काफी असान है साथ में आपको यहां पर मिलता है 12 bolt का mobile charger socket जिसे mobile charge कर सकते हैं इसकी gearbox की बात की जाए तो किसान भाईयो आपको इसमें मिलता है fully content में इसके साथ जिसमें आपको right lever में 1,2,3,4 gear option दिया हुआ है जिसे operate करना काफी असान है वहीं left lever में आपको यहां पर मिलता है high low medium किसान भाईयो आपको इस्ट्रक्टर में company दे रही है 12 plus 12 का gear setup के साथ जिससे operate करना इस्ट्रक्टर में अपने load के अनुसार काफी easily है साथ में यहां पर आपको मिलता है live PTO, JS PTO और MS PTO के साथ वहीं आपको यहां पर neutral और economic PTO भी दी गई है साथ में किसान भाईयो यहां पर मिलता है आपको 4x4 का lever जिसे आप इसे operate कर सकते हैं easily इस्ट्रक्टर में किसान भाईयो आपको मिलता है तीन सलेंडर 46 HP 2700 CC का काफी heavy duty engine जो की maximum power में आपको किसी तरह से दिकत नहीं देने वाली है यहां brake light और indicator light को काफी modern style में इस्ट्रक्टर में डिजाइन की हुई है जिससे काफी अच्छे इसकी look को बना देती है वहीं आपको चौकोर में यहां पे rear tail lamp को डिजाइन किया हुआ है कंपनी ने जिसकी night visibility काफी sharp है साथ में यहां पे आपको मिलता है 2 लिटर का bottle holder और किसान भाईयो इसकी यहां पे reflector की बात की जा तो काफी अच्छे तरीके से रेडियम में कंपनी ने डिजाइन की हुई है वहीं आपको यहां पे plastic का toolbox मिल जाता है जिसमें आप range को अपने अच्छे तरीके से रख सकते हैं साथ में इस ट्रक्टर में किसान भाईयो आपको मिलता है सिंगल auxiliary valve जिससे आप टैलिट को attach अच्छे से कर सकते हैं वहीं आपको 3 linkage advanced technology sensing के साथ इसमें आपको ADDC दी गई है जिससे आप खेतू की जुताई बहतर इस ट्रक्टर में होने वाली है वहीं इसकी hinge की बात की जातो आपको adjustable मजबूती के साथ दिया गया है साथ में आपको यहाँ पे 6 aspile 49 hp heavy duty के साथ इस ट्रक्टर में आपको PTO मिलने वाला है यहाँ इसकी hydraulic की बात की जातो 3 linkage advanced technology heavy duty में आपको adjustable में company दे रही है जिसकी lifting capacity company ने 2050 kg का भारी बहर कम रखा हुआ है साथ में यहाँ पे आपको adjustable में company ने linkage को design किया हुआ है यह था review किसान भाई और मेसी फारगूसन 246 फोर भाई फोर डैने ट्रक का अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब के के बेल आइकन को दबाय कर और अट्पी के सनौन करें